एक छोटे से शहर में एक लड़की रहा करती थी, जिसका नाम था पूजा। पूजा ना ही ज़्यादा लंबी थी, ना ही ज़्यादा नाटी, ना ही ज़्यादा गोरी थी, ना ही ज़्यादा सावली, ना ही ज़्यादा खूबसूरत थी, ना ही ज़्यादा अगली। वह एक छोटे से घर में रहने वाली एक नॉर्मल साधारण लड़की थी, जो कि एक छोटे से कंपनी में सेक्रेटरी का काम करती थी। उसके कलीग ने भी शायद से ही उसे कभी नोटिस किया होगा, कभी कोई इंपॉर्टेंस दी होगी। और जो इंपॉर्टेंस देते थे, वो वही सोचते थे कि इसकी लाइफ काफ़ी Boring होगी। एक दिन यूँ ही घर से office जाते समय पूजा ने एक मॉल में एक hat देखा। वह उसे काफ़ी पसंद आया। जैसे ही वो मॉल के अंदर एंटर करती है, वो देखती है कि एक छोटी सी बच्ची और उसकी मॉम दोनों hat देख रहे हैं और अगल बगल काफ़ी लोग थे। उसने सीधे जाकर जो उसे hat पसंद आई थी, वह hat ली और अपने सर पर रखी और अपने पास ही वाले जो शीशा है, जो मिरर है, वहाँ जाकर अपने आप को देखने लगी। तभी ही जो छोटी बच्ची थी, उसने इससे पूजा से कहा, आंटी, आप बहुत अच्छे लग रहे हो। जो बच्ची के साथ जो मॉम थी, उन्होंने भी पूजा को काफ़ी अप्रिशिएट किया। वहीं पे एक अंकल भी थे, जिसने पूजा को बहुत अप्रिशिएट किया। और वहीं की सेल्स गर्ल वह भी बोलने लगी कि मैम, आप इस hat में काफ़ी काफ़ी अच्छे लग रहे हो। बस पूजा सीधे गई परचेस काउंटर पर, उसने पैसे भरे और मॉल से निकल गई। बाहर आती उसने कुछ ऐसी चीज़ें नोटिस की जो कि उसने शायद ही पहले की होगी। वो जो छोटे छोटे पौधे थे, उसमें जो flowers थे, उसकी जो खुशबू थी, वो नोटिस की। ऐसे नहीं था कि वो उसी वक्त लगाई गई थी, वो पहले भी थी, बट पूजा ने उस दिन नोटिस की। उसने जो हवा है, उसकी फ्रेशनेस उस फ़र्स्ट टाइम नोटिस की।
और उसके चेहरे पे एक अच्छी सी smile थी। उसके जो मन में वो काफ़ी उल्लास भरा था और वो office की तरफ़ चलने लगी। रास्ते में ही पास ही एक रेस्टोरेंट था। वहाँ पे एक बहुत ही हैंडसम लड़का बैठा हुआ था, जिसने पूजा को खाने के लिए इनवाइट किया। पूजा वहीं पे खाना खाकर फिर से अपने office की तरफ़ बढ़ने लगी। जैसे ही वो अपने office की तरफ़ पहुँचती है, वॉचमैन ने, जिसने पहले कभी उसे नोटिस नहीं किया, उसने पूजा के लिए office के दरवाजे खोले और गुड मॉर्निंग बोलते हुए, उसे ग्रीट करते हुए उससे smile के साथ अंदर भेजा। अंदर जाते ही लिफ्ट में पूजा से पूछा गया, आप कौन सी फ्लोर पर जाना चाहते हो? और उस फ्लोर का बटन भी दबाया गया, जो कि इससे पहले कभी नहीं हुआ था। वह पूजा को बहुत ही अच्छा लग रहा था, बहुत ही स्पेशल लग रहा था। जैसे ही फ्लोर पे आई, उसके कलीग्स ने उसे शायद ही फ़र्स्ट टाइम नोटिस किया और उससे बात भी की। उस पूजा के मैनेजर ने भी उसे लंच के लिए इनवाइट किया। शाम को घर जाते समय जब वो घर पहुँचती है, उसकी मम्मी दरवाज़ा खोलती है। उसकी मम्मी पूजा से कहती है, आज तुम बहुत अच्छी लग रही हो, बहुत अलग लग रही हो, ऐसा क्या स्पेशल है? पूजा बोलती है, thank you, hat के वजह से मेरा आज का दिन बहुत अच्छा था। मम्मी आश्चर्य होके, कौन सी hat? पूजा अपने सर पर हाथ लगाते हुए देखती है, hat तो नहीं है। वह सोचती है कि उसने hat कहाँ भूल गई। वह सोचती है, घर, office से घर आते टाइम कैब में तो नहीं भूली, या फिर लंच टेबल पे, या फिर office में। तब उसे अचानक से क्लिक होता है, उसने मॉल में परचेस काउंटर में पैसे तो भरे, बट hat वही काउंटर में ही भूल गई थी। और ये सिर्फ़ पूजा की कहानी नहीं, ये हम सब की कहानी है। यस, ये मेरी, आपकी, सबकी कहानी है, जिसमें जो दिन जो स्पेशल था पूजा के लिए, वो उस hat के वजह से नहीं था, वह उस थे थॉट्स के वजह से था जो पूजा के मन में थे। और यही चीज आपको भी करनी है। If you want to change the fruit, change the root. हम सब अनजाने अनजाने में हम भूल जाते हैं अपने daily लाइफ के बारे में। हम सिर्फ अपने टेंशन के बारे में सोचते हैं और कुछ नहीं सोचते। कभी तो बाहर निकलो अपने टेंशन से। दुनिया बहुत ही खूबसूरत है, आप देखने का नजरिया होना चाहिए। इसीलिए always start blessing yourself. Always start saying at the beginning of the day, yes, this day is mine. This day is very fruitful for me. Yes, I am the winner. इस कॉन्फिडेंस के साथ यदि आप daily अपने दिन को स्टार्ट करते हो तो आगे बोलने की जरूरत नहीं है। आप खुद सोच लीजिए आपका दिन कैसा होगा। Thank you.